Hello students, आज हम हिंदी व्याकरन में सर्वनाम पढ़ेंगे, तो आज की वीडियो का जो वीशी है वह है सर्वनाम, इसमें हम जानेंगे कि सर्वनाम का अर्थ क्या है, सर्वनाम की परिवाशा क्या है, सर्वनाम के कितने परकार होते हैं, और ये एक दूसरे से किस परकार बिन है, इनका कैसे उप्योग करते हैं, वाकियों में बिन-बिन तरह के सर्वनाम का उप्योग किस तरह से किया जाता है, इतने चीज़ों को आज की वीडियो के मादिम से मैं आपको बताऊँगी, सबसे पहले हम जानते हैं कि सर्वनाम का अर्थ क्या है सर्वनाम के अर्थ के विशे में जानने से पहले हम सर्वनाम को देखेंगे सर्वनाम शब्द में सर्व और नाम दो शब्द जुड़े हुए है सर्व का अर्थ है सबी पर नाम का अर्थ है नाम वाले शब्द तो सर्व नाम का अर्थ हो जाएगा ऐसा शब्द जो सबी नाम की जगह पर आए जो सबी नाम वाले शब्दों के बद्वे परियोग हो वैसर्व नाम कहलाते हैं यहां रखिए सर्व नाम का अर्थ है सब नामों जाने कि संग्य शब्दों के लिए परियोग के जाने वाले शब्द ये शब्द सबी के लिए परियोग के जा सकते हैं सर्वनाम के प्रयोग से बाशा में सुन्धर आता है मैं, तू, वह, वे, हम, आप, कोई, कुछ, आदी सर्वनाम शब्द है इस गद्याश और चित्र को देखिए मैं संभव हूँ मियंग संभव का मित्र है मियंग संभव की कक्षा में पढ़ता है मियंग के पिताजी जॉक्टर है मियंग भी मियंग के पिताजी की तरह जॉक्टर बनना चाहता है मियंग को पढ़ाई की साथ साथ संगीत का भी शोक है पिछले दो बशों से मियंग तबला सीख रहा है आपने देखा कि उपित गद्याश में मियंग के नाम को बार बार दुराया गया है जो सुनने में और बोलने में दोनों में रुकावट पैदा करता है और कुछ अटपटा सा भी परतीत होता है आई इसी गद्याश को हम मेंग के सान पर अन्य शब्ट कप्रियों करके पड़ते हैं मैं संबभूं मेंग मेरा मित्र है वह मेरी कक्षम में पड़ता है उसके पिताजी डॉक्टर है वह भी अपने पिताजी की तरा डॉक्टर बनना चाहता है उसे पढ़ाई के साथ साथ संगीत का भी शोक है पिछले दो वरशों से बैतबला सीख रहा है यहाँ पे जो मेंख है वो संग्या शब्द है इस संग्या शब्द को दौराने के स्थान पर हमने मेंख के सान पर वह उसके अपने उसे शब्दों कप्रियों किया है इससे बाशा में सुन्दर आया और बोलने में भी सुविदा हुई वह उसके उसे अपने जो ये शब्द है वो सर्वनाम शब्द है तो सर्वनाम की परिवाशा क्या हुई? जिन शब्दों का परियोग संग्या के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं जैसे मैं, तू, वै, वे, हम, आप, कोई, कुछ, किसी, किनी, कही, क्या, कौन, किदर, कैसे, जो, सो, जैसा, वैसा, खुद, अपने आप जो ये सारे शब्द हैं, ये क्या है सर्वनाम शब्द सर्वनाम के छे बेद होते हैं पहला, पुरुष वाचक सर्वनाम दूसरा, निच्च वाचक सर्वनाम तीसरा, अनिच्च वाचक सर्वनाम चोथा, प्रशन वाचक सर्वनाम पांचवा, संबंध वाचक सर्वनाम और छटा, निच्ज वाचक सर्वनाम तो आज की वीडियो में हमने क्या पढ़ा? कि सर्व नाम दो शब्दों के जोड से बना है सर्व और नाम जिसका अर्थ है सभी नाम वाले शब्द और सर्व नाम की परिवाशा क्या है? इसे समझा और सर्व नाम के कितने बेद हैं? इसको हमने पढ़ा Thank you students onषब लो जो झाए Esther